और गीता भी ये कहती है कि तमाम रास्तों को चोड़कर सिर्व एक रास्ता पकड़ना है कहते हैं तमाम धर्मों को मानो अरे गीता के अंदर खुद ये महुझूद है कि तमाम धर्मों को नहीं माना जा सकता सिर्व एक धर्मों को मानो कि चलो पढ़ लेती में उसको बोलता है सर्वधर्मान परितेज्य मामें कम्शरणम्व्रच अहम्तो सर्वपापेव्यो मोख्षय श्याममाशुच तु बूसbase हम उना जर्माज हुकूं तो सर्व धर्मान तमाम धर्मों को त्याग करके चोब करके मामेकम नरम बरच देट सर्व एक रास्त मेरे कह दिये कि तमाम रास्ते को पकड़ जो मेरा रास्ता जनाब मुहम्मत र्रसुल्लह नहीं बता दिये जिस्की दूआ हम आप रनमाज में बांगते हैं एक इनसरात अल्मस्तकिम और असमार अस्रास्ते को केलियर करके बताया चली है अदीस देख लेड़े है, हदीस इसदरा बाद जाबर इब अब्रिब अद्रिश ने रजिए लगो ताला ने रिए उकाल, पुन्ना इंदन निबीए रिए रस्वर्रक बिकुमान सबीलिए अमाब इबन माज़ा इस हदीश को किताब अमुक्दमा मिलाए है बाप बादा है बाप इत्वाई सुने के रसुल रसुल कि नभी अक्रीम स्वाइब के पास हम लोग बैटे हुए है अचानक आपने एक लकीर की जी एक लकीर लकीर के दाए जानी दो लकीरे लकीर के बाए जानी जो लकीरे टू एंटू में फो चार हो गए चार एक सीधी लकीर के लिए इस सीधी लकीर के दाए ही तरह तो लकीरे बाए ही तरह तो लकीरे और फिर रभी अक्रीम स्वाइब के लिए बीच वाले सिराती मुस्तकीमन फत्त्त्यू नभी नभी फर्माई ये अल्ला का रास्ता फिर उसमर कुरान नभी का कह देना ही का फीदा नभी की जबाने मुबारख से जो निकले वो हर्फे आखिर आपको इस तिद्लाल के लिए आयत पेश्करने की जरूरत नहीं थी लेकिन आपने आयत भी फर्माई इसका मतलब रसूल की हदीस में मौझूद है और कुरान की आयत में मौझूद है की रास्ता ही थी है वानना आपने उंगली रखकर के प्रेक्टिकल बताया कि ये रास्ता है उसके बाद आयत ये को उसके उपर मुंतबिक किया यानि आदीस भी कहती है और दुनिया की तवाम किताब कहती है हिम्दियों की मखभी किताब जिसके उपर हाथ रखकर के खसम खाई जाती है अदालत के अंदर वो कह रही है एक ही रास्ता दाई है अगर ऐसा होगा तो तुमको तमाम पापों से मैं मोक्ष करके जन्नक में डाल दूँगा घम मत कर डोंट वी सैट मा शूचा डोंट वी सैट